रज़ुक में चैनल , देखिया खिए कितना शुन्दर बनाया है , देखिया है कितना शुन्दर लग रहा है एक से दिए वाला वाला जोशा और गूरा हूद बहुत जल्दी बन के तैयार हो गया यह नितना संदर लग रहा है, पूरा देखिए इसको आप कितना भी बड़ा बना सकते हों, यह देखिए, मैंने overboard अलग स्वेर बना के जोड़े हैं इतर तो आपको गरी और बड़ा करना है तो इसमें आप और बी एक्स्ट्रा जूड सकते हो इसको मैं इसके बताती हो इंस टेप से कितना लंबा चोड़ा बना नहीं देखिए यह नगती से है नंशी लंबा यह चोड़ाई इसकी बनाने के लिए सिंपल नीटिंग गूल है और 2.5 mm का क्रोशियर यूज़ किया है और बनाने के लिए है जरू करते हैं यहां पिए करशियर यहां पे नॉट बना लेंगे हो यह इसितरह से कम नोट बना के क्रोशएहू ले लें लें गया को चार चैन बनाएंगे एक लो इनixon joke ओ यह बन गया, अब जो यह हमारा सर्कल बन गया बीच में से, इसके बीच में से, 8 सिंगल क्रोशे बनाने हैं हमें इसमें, एक, दो, तेन, चार, आज, छे, साथ, यह होगे 8, 8 सिंगल क्रोशे होगे, अब इसमें, स्लिप स्टिस से जोइन कर देंगे इसको, स्लिप स्टिस से जोइन कर देंगे इस तरह से, अब तीन चेन बना लेंगे, एक, दो, तीन, अब हमेंसमें पफ बनाना है, तीन चेन बना लिए, एक लूप ले लिए, इस वाली चेन में से, एक, दो, तीन, चार, चार लूप लेएं हमें, पफ को बंद कर देंगे इसरे एक चेन बना लिएंगे, से टेंच बनाने सारि को बीच ह tinha हमारी न बना लिया & फिर से लूप लेंगे उसमें है 4-2-3-4-5rd ले लेंगे इस तरह से एक चैन बना लेंगे अर्बार इस वार इस तरह से रहे लेती हूं जह देखें में बना लिये हैं एक दो तीन चार पांथ छे साथ आठ आठ पफ बनाने है और इसमें एक चेन बना लिए इसमें ऐसे निखें विच में आ जाएंगे यहाँ पे इनके भी बीच में इधर सिंगल क्रूसियर बना देंगे अब हम यहांपर फबनाने इन के बीच में बनाने हर किसी बह बीच में दो नेगे दो दोप बनाने हम इसमें पहले तीन चेन प्राइब लगाएं है ciao gto तीम तीन चैनल हो गई एक लूप लिया इसमें से बाशूप लिडयने एक चैनल हमारी इसमें चार लेंगे एंगी दो में आदाए पिर से इसी को और यह पांच हो गई क會 फिर इसे वाले में बनाना भूंआ है ओ कि मायं बनाने दौरा अब्स Like इसे में वीिए फिर इस को बनाना फे से एक इसमें वूल नान एंच सब्सक्स अवं हो मैं आपको तते और ये वाले में दौरा लेंगे इसमें अगले वाले में इस वावले पॉफ अब एक पांच लूप लेंगे फिर से दो तीन चार और यह होगे पांच पॉफ को बंद कर देंगे एक चेन बना लेंगे इसी तरह से बनाते जाना है हम है इसमें इसी वाले में एक और पॉफ बनाएंगे एक पांच लूप लेने हैं दो तीन चार और यह होगे पांच पांच लूप ले लिए पॉफ को बंद कर देंगे एक चेन बना लेंगे इसी तरह से सारे जो बीच में पफ के बीच में जो गैप है इसमें दो दो पॉफ बनाते जाना है तो यह में बना लेती हो भी सारे फिर इसमें साहरे में दो दो पफ बना लिए हैं यहां पे चेन बना लिए इसको स्लिप स्टेश से जोइन कर देंगे यहां पे इस वाले पफ में स्लिप स्टेश से जोइन कर देंगे इसको मैं एक चेंग हम नाकर इस वाले धागे को कट कर देंगे अब हम यहां प Whereas hier के को इस वाले धागे को अब हम यहां पर वाइ-ट अलगा 歡ए गए लगाएंगे हम निदें प्र sex कहसे बनाना किसी में दो पफ बंहें बनेक हैं किसमें से कर सकते हैं, यह इसमें दो पफ के बीच में LAUGHTER यह वाले पफ के बीच में से करेंगे, जो एक में दो पफ बना रखे हैं, इसके बीच में से शुरू करेंगे बनाना, तो कहीं से भी कर सकते हो, यह देखिए, यहां से कर लेते हैं, इन दो पफ होंके बीच में से, जो एक में दो पफ बने हो हैं, इनके बीच में से शुरू क करेंगे बनाना यहां से कर लेते हैं इसमें तीन चेन बना लेंगे एक कि दो थेंटीन चेन हो गई अब इसी में हमें दो बार और डबल क्रूशे बनाना है यह लूप लिया इसी वालें इसमें दो बार बनाएंगे डबल क्रोशे बनाएंगे यह देखिए चेन लगाके एक है चेन हो गई और एक है दो हो गया एक और बनाना इसी वाले इसमें तीन हो गए एक चेन बना लिए अब इसमें अगले वाले में दो डबल क्रोश्य बनाएंगे एक एक और बना देंगे इसी में दो डबल क्रोश्य होगे एक चेन बनाएंगे अब अगले वाले में दो डबल क्रोश्य होगे दो बनाएंगे एक एक और बना देंगे दो डबल क्रोश्य होगे एक चेन बना लेंगे अब अगले वाले में भी एक और बनाएंगे 2 पार, डबल कुरोश्य, 1 ओर बनाइंगे, 2 दो बार डबल क क्रोश्य होगे, एक चेंज बनालेंगे, अब देखे, दो बार, दो, एक, दो, तेन, तेन, थीन ऐ दो बनाष्य कोआइंगे, जैसे हमने ए इसमें बनाए हैं, और यह बनाना किसमें हैं, सब्किन दूब च errand ए एक डू टीन ना डेंगे इस तीन और पैर हमगेट दो चेयन बना लेंगे इप मत दो दो चयन वेए अब फिर एक बार और बना लेंगे, तीन, इसी में ही तीन बार डबल क्रोशे, फिर बीच में दो चेन बनाई है, फिर से तीन बार डबल क्रोशे, इसी में ही बनाना है, अब फिर से एक चेन बना लेंगे, इसी तरह से जैसे धर बनाए है, एक दो तीन, तीन बार दो डबल क्रोशे बन बना लेंगे इसमें एक चेन बना लेंगे अब अगले वाले में दो बार डबल क्रोश्य बनाएंगे एक एक बार और बना लेंगे तो एक चेन बना लेंगे यह देखिए इस तरह से जैसे एक दो तीन में इसके बीच बनाएं एक दो तीन यहां पे हो गए अब एक चेन बना से दिली हमने अब इसमें तीन वार डॉबल क्रोश्यugen pó एक को दो घी आपिो दूज और को डॉचेंज बना देएगे इसमें फिरसे इस जाना फिरसे यह बीच मारो दोड़ pre पर उरे को सेंदर बनाना है यह बनाने ही इस के बीच और रहा है 2 दो डट पर चेन बना नहीं सबके बीच. इजिके बना लेती हुँ, यह तक बना लिया है , यह बना लेक्ट, हम इस्वाल मसे साड़ेन दॉरम इस्वाड में 3 क precisa st Engineering में इस में कैसे बनेंगे तीन टीन डृबल क्रोशे बना लेंगे कहाँ है एक अधोर एक और आ लेंगे शुमां क्रशे हो गए दोघर नंब बीच में जैसे हमने इनकी बीच वे में बनाेई है इस तरह ऐसे देखिए। यह gap हो गया इसमें भी जाय किन में बंगे इसी तरह से देखिए इसके चॉक्वर हो 심ले एक गोल का अभेश्चॉकषागा तब आ अगर एक में दिगा को ऑम यहाद पर बीच के सिंगल ख्रूशिय के इसमें मिन का शंद सी क्रूस्ट राउंड जैसे हमने पून कंपलीट करके बता देती हूं कि बीच में दो डबल को रोशे बना Score एक एक बार और बना लेंगे दो सेमी है बिलकुल जासा पहला वाला बनाया था एक Chain बना लिए इस तो डॉक Koros on will ऐसमें दो ॥। क्रोश्य बना देंगे इसके बीच में दो थ। डॉक क्रोश्य बनाना और से टेंडे इसके बना लिएश यह इनके बीच में बीच में हमें दो डबस बनाने तक coli एक एक बार और बना लेंगे 20 के वैद्म 1 कुसे होग符 अब यहां पहत्वी टाओए टीन डबस झाना लेंगे ईयाशLY शेम पहले गाए गां अब इसमें बीच में फिर से इसी वाले इसमें बना देंगे का ऊरेंगे-दो-ऒी बार बनाना ए था कुटेशन करेंगे मills में बीच में डो-डौ क्रोशे मुготовर करने और में तीन ब opponents में 3 chain और इन सब के बीच में एक एक chain बनाने तो यह round में अभी यहां तक complete कर लेती हूं फिर दिखाओंगे आपको है कि यह देखिए हम लास्ट में आ गए हैं यहां में एक chain बना लिए अब इसके बीच में जहां यहां पर इसको स्लिप स्टिक से जोइन हो गया अब इसको फिर से स्टार्ड करेंगे बीच में से करेंगे बीच में से स्टार्ट करेंगे हैं जैसे यह राउंड हमने निकाला है same हमने एक रौण और निकालना मैं स्टार्टिंग करके बता देति हूँ आपको बीच में पहले बनाए था सिंगल क्रोशे बना लेंगे तीन चेन बना लेंगे संलавлив üç बनाने, एक ये हो गया दो और बना लेंगे इसी में, दो हो गया, एक और बना लेंगे, तीन हो गया, अब एक चेन बना लेंगे, और इन chane बना लेंगे इस तरह से एक हमीं करना है जैसे हमने पहले वार किया था मैं avoirיה यहां तक बने खुझे जाही है किकste अब इस इन यह से बनाना है एक और दो एक बार और बना देंगे तीन अब बीच में हम 3 चेन बना देंगे और यहाँ पे तरह से यह क्रों यहाँ से जोइन कर देंगे इस तरह से एक चेन बनाएं गें और इसको कट कर देंगे, थोड़ा से बड़ा धाग कट कर लेंगे, यह सिलाई करने है हमें, उसके काम आजाए का बाद में, इस तरह से, यह देखिए, यह हमारा स्क्वेर बन गया, इस तरह से स्क्वेर बनाने है हमें, अब यह देखिए, मैंने बना रखे हैं, मैंने इनकी सिलाई कर दिया, यह हमें जोडने है, मैंने एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच स्क्वेर बना रखें पहले से और यह जोड रखें, इनकी सिलाई कर रखें, तो मैं आपको यह बताऊंगे, कैसे सिलना है, यह वाला, पहले हम इसमें यह ग्रीन वर्क कर लेते हैं, यह वाला, फिर इसकी सिला लेयर हो गई है, इसकी, इस तरह से ही देखिए, डबल धागा डाला मैं इसमें, तो यहां से बनाना शुरू करते हैं, यह देखिए, कॉर्णर पे से, यह जो तीन, तीन का डिजाइन है हमारा, इधर यहां से निकालेंगे, सो इंको नीचे से, इधर से, स्टार्ट करते हैं इसको बनाना, यह जो धागा है, हमें कोई नोट नी बानना, इसमें, इसके बराबर रख लेना है, हमें यहां तक यह, इसी में अटका देंगे, धागे को बाद में, इस तरह से, यह यहां तक रख लेना है, अभी नोट नी बानना हमें, कोई भी इसमें, तो इसको हम, यहा कि नीचे वाले दागrey को उंगली से रोप कर लें झाल लेए फिर यह को में बीच घच सब्रीज होल मैं इसमें इस में नोड़ भाने की जरुरत निंपड़ेगी इस तरह इसे कर लेंगे ये देखे जै इसमें ऐसे निकाल लिया हमने दागा यहां से अब हम इस्में कोई नोट नहीं भांदना पडके अब हम इसे से अर नीज से पेड़ल नहीं कbung credit कते हुआño निकालेंगे से देंज इत बच वाले में से करके यह बीच वाला होल चोड़के ओपर वाले में से लेंगे सुई को बीच वाले में नहीं करना है उपर वाले में से लेना है इस तरह से यह देखिए ऐसे करना है अब इसको वापस इसी में लेंगे यहां पर कि ऐसे इस वाले होल में दुबारा से डालेंगे बीच वाले में यह वाले में नहीं डालना है इस वाले में डालना है और इसको इधर निकालेंगे इधर की साइड सुई को निकाल देंगे ऐसे करके करेंगे इसको यह देखिए ऐसे बलनी लगना चाहिए देखिए मैंने बलनी लगन दें इसमें आससे खोलते रहना इंको आ्टा वाले आपह और यह को चालुट एस तरह से कि इसमें से निकाल लेंगे इसले में जह देखें इसके बारबबर है इसमें यहां से निकालेंगे अब इस में जहान स्टार्टिंग में हमने किया था पहले वाले वूल में इसमें डालेगेया । यह edicsminr था इवार कोंगीश सौ इस्थि 성омина नारे इय। इस तरह से बहुत आयज है जब हमाँ सबंहों सात शात तो बहुत आज बन जाएगे देखिया डीजैन कमप्लीटit अब इसको हम ध्रागे को ऐधर इसमें से लें जाते हूं डिजाइन के नीचे से दिखेगा नहीं इसमें सेने कव लेंगे सुझी को इसवाले ईक२ँ पर ले आ ये यहां पर अब इदहर से निकालेंगे यह दखे ईस वाले कि Oner पर ले आया है अआ यहीं को अभिधर से निकालेंगे तेश्क कमे रटाले विद्वाइव में एक भर और बता देती。 तो वीडिए बहुत ब़ड़ी हो जाती है एहैं इस से करेंगे इस सब्सक्राइब और वापस निकाल देंगे इस तो नेकालनी है, यहां है । है है इसमें से डालेंगे, यह देखिए इसमें से डालके, इसमें से इसके उपर वाले समें से निकालेंगे ऐसे, अब इसमें से डालेंगे दुबारा से, और यह सबसे उपर वाले समें निकालेंगे, सबसे उपर वाले में, इस तरह से, अब फिर से इसको पीछे लाएंगे इधर हर निकाल लेंगे हो इसओ वाले होल में अंहुआ यह चे इतर लाएंगे पूर से इसी वाले होल में और इसको एधर नींचे कि साइड इनřillarना कि साइड इससे अरुद भार बाबर वाले होले होल यही अन्हार ले लें proven जुँद भाला Cities a इस तरह से कि यह दिए के दर दूसरा वालन एक कंप्लीट हो गया तो असार qurna प Bir रही से दागे को जैंगे पिंक रहाना लिएक का देखर अब इसमी इसको इसे का दो कोंगे पिंक यह कर देंगे पीछे ही इधर नॉट बान देंगे इसमें बहुत एजी है जब आप बनाओगे तो बहुत आराम से बन जाएगा एजी लिए दागे को इसी में आजएस्ट कर देंगे अंदर क्या ने देखिए इस तरह एसे नहरे एकस्टड दागे की कटिंग कर देंगे दर आज देखिए अब इसकी में आपको छ करते हूं का इस से लाई करनी है झाल जासे इन की सिलाई कर लेंगे इसे जो दागा पिचा हुआ था यह मैंने डाल लिया है इसको उल्टा करेंगे कुल्टी तरफ से श्लाई करनी है देखिए मैंने सागत अगे अरजस्ट कर दिए इन में कोई धागा नहीं दिख रहा और इसको यहां से कॉर्डनर पर से इसकी स्लाई शुरू करते हैं कि बहुत ईजी है सिंपल है जैसे स्लाई करते हैं वैसे करनी है यह देखिए पहले वाले किनारी पर से इस तरह से लेते जाएंगे रागे को और इसकी स्लाई करते चले जाएंगे सिंपल है इसी तरह से पूरे कि स्लाई कर लेते हैं इसकी स्लाई कर लेते हैं पर आपको दिखाती हूं यह देखिए मैंने इसकी स्लाई कर दिया और धागे को मैंन कटकर दिया पीछे अर्ज़स्ट करके इस तरह से मैंने सारे शिल रखेंगे एक दो तीन इसमें करेंगे जाइन सारे से पहले बनायते इसका पूड़र बनाए तीना के आउटलाइन करेंगे तीन चेन बना लेंगे अब इसमें दो बार और डबल क्रोषय बना लेंगे इसमें कॉर्णर यहाँ आप इसमें बना लिए हैं अब इसमें अगली वाली चेन में डबल क्रोश्य बनाएंगे इधर वाली साइड में नहीं बनाना है यहां बनाएंगे इस वाली साइड पर एक डबल क्रोश्य बनाते जाएंगे सारी चेन में एक इधर बीच में बनाएंगे यहां पर यह देखे अब इसमें नहीं बनाना है यहां बीच में बना दिया है हमने अगली बाली में बनाएंगे इधर अब इसमें बीच में बनाएंगे इधर यहां नहीं बनाना है इसमें इसको छोड़के इसमें बनाएंगे डबल क्रोस्टे बनाते जाएंगे एक एक बीच में बनाईंगे, इसमीन बनाना है इसमें बनाएंगे इस तरह से एक-एक डबल क्रोस्टे बनाते चली है कि इस तरह से देखिए कि में यहां तक बना लेती हूं फिर जोड पर बताऊं कैसे बनाना है जहां से हमने जोड लगा या यह यह देखिए कौने पर आ गया है हम इसमें हम दो डवल क्रोश्य बनाएंगे एक मैंने बना दिया है एक और बना लेंगे अब देखिए बीच में जहां पर यह जोड़ा था इसमें एक डवल क्रोश्य बना लेंगे अब इधर वाले कौने पर यह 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 कौनर है इसमें दो डवल क्रोश्य बना लेंगे बस हर वार कौने में ऐसी बनाना है दो दो डवल क्रोश्य अब इस वाली चैन में नहीं मरतवमाते जाना है इधर बीच में जैसे पीछे बनाया था आप से में हैं इसमें डबल ग्रोश्य इसमें बनाएंग ऐसे ही इसे प्रफित कहने है पूरी देखे आ के सारी यहां तक चलते हैं यह कॉरणिर प्रागम में हमने हम बताती में कैसे तो इस दबल क्रोशे एक एकसम में बना लिया है इदर से एक और भी बना लिया है नीचे से सारे में अब हम इस कोड़नर पर आगे लास्ट में तो में कोर्नर वाला बता देती हूं कैसे बनाना है बाकिसम में एक-एक सिंगल डवल क्रोशे बनाना जैसे हमने यहां बना आये सामर को में यहां डाट यहएंव होकेया है इन में एक-एक-एक डवल क्रोशे बनाने हम नाची से एक-डवल क्रोश्य और आ लिया हमने लूप लेंगे यह और वाले में तीबल क्रोशे बनाने हैं ह 뚝 मरेख घाड है कि दो तीन तीन डबल क्रोशे होगे अब हमें आपर दो चेन बनानी है एक दो दो चेन बनानी कौने पर यह सारे में ऐसी करना है चारो साइड कौने पर तीन डबल क्रोशे बना लेंगे फिर से दो तीन डबल क्रोशे होगे बस कौनर पर यह है ऐसी करना है बागई सम्मेय में एक डबल क्रोशे बनाना है जैसे हमने यहां से बनाएं तो हैं मैं कॉम्प्लेट कर लेती हूं लिए दे की इसम introduき इसमें मैं पिंक कलर का बोडर बनाया है ओपर से सिंगल सिंगल क्रोशे बनाने कुछ भी नहीं करना है मैं कॉर्णर पर बता देती हूं कॉर्णर में हमें तीन सिंगल क्रोशे बनाने एक दो तीन तीन सिंगल क्रोशे हो गए एक चेन बना लेंगे फिर से इसी में तीन सिंगल क्रोशे बना लेंगे एक, दो, तीन, इस तरह से बनाना है corner इसका, बाकी समय एक-एक सारी chain में एक-एक single crochet बनाते चले जाएंगे इस तरह से, मैंने ऐसी बनाया है सारा, तो यह हमें चारो side करना है, यह देखे इस तरह से, यह हमें चारो side complete करना है, यह मैं भी कर लेती हूँ, यह देखे हमारा border complete हो गया, पहले मैं वाइट कलर का बनाया था, double crochet बना के और पिंक कलर का single crochet बना के, दोनों complete हो गया, यह हम धागा मैं कट कर दिया corner पर, अब यह हमारे तोरन पट्टी रेडी होगा है, यह मैं मोत्ती तो अब यह बनाना शुरू करते हैं, देखे पहले green color का दागा यूज करेंगे, एक magic ring बना लेते हैं इस तरह से, दागा इसके नीचे से निकालेंगे, फिर से इसके नीचे से निकालके, इसमें crochet hook में ले लेंगे इसको, तीन chain बना लेंगे, एक, दो, तीन, अब इसमें हम लेने हैं, एक हमारा यह chain वाला हो गया, एक होगे, दो, तीन, और यह होगे, चार, चार लूप लेने हैं हमें, यह puff को बंद कर देंगे, इस तरह से puff बनाने हैं हमें, लूप ले लिया, फिर से चार लूप लेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार लूप ले ले लिए, puff को बं कर देंगे फिर से सिंपल है ऐसी बनाते जाना है दो प५ बन गए इमारे मैं और बना लेते हूँ इसमें टोटल आट पफ बनाने अभी बना लेती हूंगा शीदव के मैं इसमें एक जोटकर बना लियाँ नीसित अब यह दागा हम इसे खीच देंगे ऐसे टाइट केचेंगे ऐसे हमेंंहeti में हाफ सरकली बनाना ऐसे टाइट केंज देंगए इसको कि देखिए फिल फोर को हिह case कि अरिफिव कण़क हो गया मैंड इसको और यश्यस्ट करदें गा लारगा को कि नोट बान देंगे इस में अब हम यहां पे पिंग कलर का दागा यूज़ करेंगे यहां से पिंग कलर का दागा लगाएंगे इन पफ के बीच में से दो पफ हैं जो इनके कि दो लगाएं विच फियो कि कि अ इसकर देंगे हमारा कि फिर से इसी वाले में दुवारा बनाना है एक में दो पफ बनाने हैं हमें चार लूप ले लेंगे एक, दो, तीन, और यह होगा, चार, पफ को बंद कर देंगे, दो दो बनाने है हमें सब में, इसी तरह से, अगले वाले बनाना है इसके बीच में, पफ को के बीच में बनाना है हमें, फिर से चार लूप ले लेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार लूप ले लिए, यह पफ को कर देंगे फिर से इसी में बनाइंगे इसे वाले में दोभाड बनाने एक तो प्रफो मुण देंगे यह में यह स्य इच्कतला बनाने कि आया हमें इसी तरह से बनाना एक में दो ह्भा भर बना से कट कर देंगे तह रहेा से अभी फिर फिर कूर कर ना तू यहां करेंगे यहां से करेंगे तो पफ उल्टे वे इस तरह से लगेंगे तो अ Cosabi angel नुवारा से यहां दागा कटकर बिख्षरे यहीं लगाएंगे न थागा कि यहीं से बनागा है कि अन्य पफ बना है हम र milks zawsze अपर बीच मेनी बनाना है, अब हमें पफ के ऊपर, इस तरह से, धागा जोइन कर लेंगे, तीन चेन बना लेंगे, एक, दो, तीन, अब एक ये लूप ये हो गया, चेन वाला, चार-चार लूप लेने हमें फिर से, दो, तीन, चार, चार लूप हो गए, पफ को बंद कर देंगे, अब इसमें अगले वाले पफ के ऊपर, सारे पफ के ऊपर, एक-एक पफ बना लेना है, चार-चार लूप लेके, एक, दो, तीन, चार, इस तरह से बनाते जाएंगे, बहुत एजी है इसको बनाना, इस तरह से, फिर से इसके ऊपर, एक, दो, तीन, चार लूप को बंद कर देंगे, इस तरह से, सारे पफ के ऊपर, एक-एक पफ और बनाना है, हमें ये ओभी मैं बना लेती हूँ, अधरनमेन कप्प्लीट कर दिया इधर और ये धागा मैंने कट कर दिया यहां पर बंद करके सारे पसके ऊपर एक ऑल बना दिया मैं तो ये chant मेंई ये स्ंहों कंपिलीट हो गांगे ओपर इसमें ये ये देगे यलो को लिफ का लिएंगे बीच मेंगे अधागे को Ha एक चेन बना देंगे इस तरह से, यह जोईन हो गए यह लो कलर, अब हम इसमें दस चेन बनानी है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस चेन हो गए, अब इसको इसी में कर देंगे, जोईन यहां बीच में, दस चेन बना के, इसमें बीच में जोईन कर देंगे, स्लिप स्टिच बना देंगे, यहां पर, इस तरह से बनगे स्लिप स्टिच, अब इस दागे को, इधर ले आएंगे, यह लो वाले को, इधर कर लेंगे, इधर से, एक चेन बना देंगे, इस तरह से, यह देखे, अब और यह होगे तीन तीन लूप लेके पफ को बंद कर देंगे चोटे-चोटे से पफ बनाने इसमें हमें तीन तीन लूप लेके एक हो गया एक दो तीन पफ को बंद कर देंगे फिर से बना लेंगे पांच बनाने हमें एक साइड एक दो तीन पफ को बंद कर देंगे हमें 3 होगे एक दो तीन है है दो थीन कbru intéf уб कर देंगे हैं एक ऑर बना लेंगे ए दो पिए यूथ थे pap को कर देंगे इस तरह से पांच होगे एक, दो, तीन, चार, पांच, अब हमें तीन चेन बनाने हैं इसम बीच में, तीन चेन होई, अब फिर से इधर पांच लूप लेगे, पांच बनाएंगे लूप लेके, पांच पफ बनाने जैसे इधर बनाएं, एक, दो, तीन, तीन, तीन लूप लेके, ये वाला हमें ऐसे उपर वाला एक बार निकाल के यह रह गया दागा इनको दो को एक बार में निखाल देंगे बस एक ही बंद करना ऐसे हमां बाकि सारी एक ही बार में करने है एक दो तीन तीन-थीन लूप लेकर इधार भी पांच बनाने हैं मैं भी बना लेती हूं दो बन गए तीन और बनाने हैं यह देखे दोनों साइड पांच-पांच बना लिए हमने अब इसको यहां बीच वे सलओंस से जोइन कर देंगेSabar जों कर देंगे इसको बन पर से अब इसको एक चेन बना लेंगे यहां पर एक और बना लेंगे और इसको कट कर देंगे दागे को यह लबाले को यह देखे इस तरह से इसकी उपर की दिये की लोग बन गई बइंस कोई यह इस तरह आप से नाचे है निदेंगे फिल खीजव的 को इसंगे कोई आप दे इसके इसमें धागा दे रहें हैंने नोगेहें दिए पेस्ट कर देंगे इनको यह कि मेरे मेरे पास है मैंने अमजोन समग आया थे और ग्लू इनके साथ या यह फैविक वाली ग्लू है इससे पेस्ट कर पे छोटे नहीं और इसके तरह बनाया है इसके दागे अरजस्ट कर लें बाद मैं एक दिखा देते हूं अपको कैसे तोरन मैं एक पॉर्स पीज़ हो लेकि ते केल ने कaway देते हुमें इस तरह से टार – अभान फॉरर करते हैं पहले अलन लगाएंगे तो मैं बताती हूं स्टार्टिंग से कैसे लगाएंगे तो यह दे रिखिर हूं से साथ चैन छोड़के यह बीच में इने तेरर धेर चैन छोड़ियों, चौद भी नंबर पर हमें दिया लगाना है, ऐसे मैंने पिन लगा लिये, मारकर लगा लिया, इस तरह से लगाना है, यहां से देखिए, सिंगल क्रोशे बनाते हुए, जहां हमने मारकर लगा है, यहां तक बनाएंगे, इस तरह से, और यहां पर हमें दिया जोड़ना है, इस वाले में, इसको निकाल देंगे, पिन को, और यहां पर दिया ले लेंगे, दिये को जोड़ेंगे इधर से, ऐसे रखे इधर से, इसमें से निकालेंगे, और यह दिये की लोव में से, इधर से जोड़ जाएगा, सिंग जोड़ गया दिया इसमें इस तरह यह जोड नहीं हमें अभी सिंगल क्रोशे बनाते जाना है सारे में इस तरह से बनाते हुए मैं यहां आजाती हूँ भी फिर से एक और जोड के दिखा दूँगे अपको यह दिक्या मारकर के पास आ गया है हम इस निकाल के एक दीया जोड लेंगे, विरेब यास her तरह एक लाइन के सारे जोड लेती हो अभी मैंने कि मैंने कि और लेती हुँ जोड दिये कि सारे इक लेनन जोड गई हैब में यहां से सेकंड लाइन शुरू करते है रहे मिन transformation धीं कर सकती आई आनुम ये स्टार्टिंग वाले दीआ है इनमें ये रला कलर से इनमें एक सिंग्ल क्रोशे करेंगे दीए के बार बार दीए आपस मं जोड देंगे इनसे एक फास में दो-डो सिंग्ल क्रोशे बनाने हैं इस स्थरह से या परे ऋपर नहीं बनाना है य इस तरह से पफ के बीच में दो-दो सिंगल क्रोशे बनाने यहां तक अभी बना लेती हूं इसे अभी नहीं सिंगल क्रोशे बना लिए हमैं ते में कि सुंदर लग जोड़िया वॉड़र इसको जोड़िए के सिपने दिया है बीच मतल़ए जानिया यहां बनाया है यहां पर हमें यहां से जोडना है यह वाला यहां स्टार्टिंग से बनाएंगे धर ऐसे ऊपर से बनाना है दो सिंगल क्रोशे बना लेंगे इसमें बस ऐसे सिंगल क्रोशे बनाते जाना है दो-दो पफ के बीच में सारे पफ के बीच में दो-दो सिंगल क्रोशे बनाते चले जाएंगे इस तरह से यह देखिए जोड गया इस तरह से इस सारे दी जोड जाएंगे पर इस सारे में यह सारे जोड लेती हूं बना लेती हो एक लाइन कंप्लीट कर लेती हूं फिर सेकेंड लाइन बताऊंगे आपको इस देखिए लाइन कंप्लीट होगी जोड गई हमारी पूरी से किते संदर लग रहा है अब हम इसमें आगे जोड देखिए अब एक में पर कंप्लीट करके दिखा देए फिर सारे ऐसी बनाने आगे हैं देखिए इसको इंदियों के बीच में जोड गए यहां पर नीचे तो जैसे हमने अहले सिंगल क्रोशे बनाया है ऐसी तरह सी जोड़ना है यह देखिए इस तरह से जुड गया एक बार हो गया अब एक बार और इसी में सिंगल क्रोशे बना लेंगे इस तरह से यह देखिए जोड गया इसमें अब आगे सिंगल क्रोशे बनाते होए चले जाएं इस तरह से जोड़िया से हैं इधर से पूरा इसे पूरा कम्प्लीट बना लेती हुँ नीज़ どो सिंगल करोशे बनाने हैं और यहां पर आ कर बताऊंगे कैसे जोईन करना इस में अब देखिगे यहां पर इसमें जोड़े इसमां जोड़ गया है, अब हम इसमें दूसरा पफ जोड़ेंगे, जोड़ेंगे यहां से इसमें उपर से ही इस तरह से यहां पर देखिए दिग्रिये चेन बनाई थी चो डार्टिंग में हमें पर हमें दो सिंगल क्रोशे बना लेने हैं इसमें इस तरह से यह जोड जाएगा एक बार हो गया एक बार और बना लेंगे दो-दो सिंगल क्रोशे बनाते जाना है सारे में इस तरह से दो-दो सिंगल क्रोशे बना दें सारे पफ के बीच में इस तरह से इसमें जोड जाएगा यहां पर इसी तरह से में इसको जोड देती हूं फिर यहां पर एक और बताऊंगे कैसे जोड़ना है है यह यह से जोड़ दिया है सिंगल क्रोशे अपने अपने दिख जाता एसे दख के इसको पकड़ने और इसको पस्ट वाली चेन में से यहां से दो गार सिंगल क्रोशे बनाना है हमें इसमें से और यह जोड़ भी जाएगा ऐसे जैसे पहले वाला जोड़ा है से मैसी जोड़ना है एक बार हो गया एक बार और बना लें सिंगल क्रोशे और यह जोड़ भी गया इस तरह से हमें दो-दो सिंगल क्रोशे बना दो इस तरह से दो-दो सिंगल क्रोशे रेदी के जड़ गया यहां पर अब इसे यहां पर जूसर ना बता हूं मैं यहां तक इसे बना लेती हूं यह देखे मैंने इन में दो-दो सिंगल क्रोशे बना लिए अब आगे हम जोडने के पास तो यह देखे आसा रखके देख लिए इस वाले पफ में जोड़ेगा यहां पर इस तरह से यहां पर जोड़ देंगे बस इसी तरह से जोड़ने है बहुत ईजी है और बन के बहुत सुंदर लग रहा है यह जरूर ट्राइए करना आप यह देखे इस तरह से धागे को कट कर देंगे यहां पर इस तरह से जोड़ने हैं हमें दूसरी साइड के जोड़ लेते हूं फिर दखाऊंगे फाइनल कैसा लग रहा बनके फिर इसमें हम लटकन लटकाएंगे आप लगा के दखाऊंगे आपको कैसे बनाना हैं यह देखें दीए मैने सारे लगा लिए इधर इस तरह से मैंने तीन जगे लगाएंगे तेन-पटि में लाइन ज़ह सकते हो लाइन से लाइन लगा सकते हो एक लाइन दिये की पूरी कमप्लीट फिर दूसरी वाले लाइन सकते हो ऐसे चाहों यसार लगा सकते हो जैसे आपकыми मन्होंट हों ऐसे अपनी मजही से कैसे हो ऐसे कैसे हैं लगा सकते हो घ्रचकिर श्ली में इसने मिने उसलिए रहि लगा दिता है लगान जी जा आrench एक संगर बना दिया olv concern इसका बाहर बाहर सारा यल्लो कलर से यह देखिए जैसे नीचे बनाया था एक सिंगल क्रोशिया यह देखिए इस तरह से चारो साइड बनाती है अम आपको बताती हूं यह कैसे बनाई है मैं लटकन इसकी यह देखिए मैंने गत्ता लिया है यह पहां चेंच का है आप कितना बढ़ा ले सकते हैं अपनी मर्दी से यह इतनी बढ़ी आपको बनानी है हम बनाना शुरू करते हैं यह देखिए बना लिया हमने लटकर इसे हम सुईं से इसमें सिल देंगे सुईं को इसके बीच में से निकाल लेंगे कि इसमें यहां पर यह देखिए मैंने सब दिये के पास कॉर्णर पर जोड़ें और इसके नीचे जोड़ेंगे इस तरह से इसके सिलाई कर देंगे बस सिंपल है इसके सिलाई हो गई है इस तरह से बनाना है में देखिए तोरण हमारा कंप्लीट हो गया है कितना सुन्दर लग रहा है देखिए बनके यह देखिए अब आपको पूरा दिखाती में से यह देखिए हमार तोरण बनके रैडी हो गया है देखिए कितना सुन्दर लग रहा है दिये वाला तोरण और आप इक तरह और पर बालाई नीचे वाली पूरीड करके यह से भी बना सकते हैं इसको जैसे आप चाहो आपको इसे कर सकते हो यह देखिए बनके ईथना संदर लग रहा ज़रूर ट्राइं ईसलिक करना और बहुत ऊजिए है इसको बनाना झाल झाल